Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 32 जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है विज्ञान विषय से। और आज इसमें हम फिर से एक बार जारी रखेंगे अपने पाठ प्रकाश को, जिसमें बहुत ही बढ़िया और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने जा रहे हैं। जानते हैं वे क्या है? वे है हमारी नेत्रों की देखभाल, यानी हम अपने नेत्रों की देखभाल कैसे कर सकते हैं, इस वर्कशीट में हम उसके कुछ उपाय जानेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो देखो बच्चों, नेत्र जो हैं यानी आंखें हमारे बहुत ही महत्वपूर्ण अंग हैं और यकीन मानिए कि ऊपर जो ईश्वर है, जो जो भी जिसको आप मानते हैं, उनकी तरफ से ये हमें बहुत ही एक अमूल्य देन है। तो इसलिए हमें अपनी आंखों को बचा के रखना चाहिए। देखिए हम इनको कैसे बचा सकते हैं। हमारी आंखें अमूल्य हैं क्योंकि आप जानते हैं कि अगर हमारी आंखें ना हों तो क्या हम इस सुंदर दुनिया को देख पाएंगे? नहीं देख पाएंगे ना। तो इसलिए कहता हूं अपनी आंखों को बचा के रखो। तो हम कौन-कौन से उपाय अपनाकर अपनी आंखों को बचा सकते हैं? हमें बहुत कम रोशनी में नहीं पढ़ना चाहिए। ऐसा करने से आंखों व सर में दर्द हो सकता है। सूर्य, टॉर्च या लेजर को सीधे नहीं देखना चाहिए। ऐसा करने से रेटिना को, हमारा जो रेटिना है उसको बहुत नुकसान पहुंच सकता है। फिर तीसरा उपाय है कि आंखों को रगड़ना भी नहीं चाहिए। यदि आंखों में कोई धूल का कण गिर जाए तो आंखों को साफ पानी से धोना चाहिए। उसके बाद अपनी आंखों की नियमित रूप से जांच भी करवानी चाहिए। यदि डॉक्टर सलाह दे तो चश्मे का भी उपयोग करें। देखिए इसमें कोई भी शर्म वाली बात नहीं है, क्योंकि कई बच्चों को शर्म लगती है चश्मा लगाते हुए। अगर हम चश्मा नहीं लगाएंगे ना तो हम बिल्कुल ही नहीं देख पाएंगे। तो उससे कहीं ज़्यादा अच्छा है कि हम चश्मा लगा लें और अपनी इस दुनिया को, अपनी इस रंगीन दुनिया को, अपनी इस अच्छी सी दुनिया को देख पाएँ। फिर इसके बाद एक बहुत ही आसान उपाय है कि दिन में कम से कम तीन से चार बार अपनी आंखों को साफ पानी से धोएं, क्योंकि आजकल हम सब जानते हैं कि मोबाइल का उपयोग बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, क्योंकि ऑनलाइन क्लास चल रही है कोरोना की स्थिति में, ऑफलाइन तो हो नहीं पा रहा है और अब प्रदूषण भी हो रहा है जिसके कारण हम स्कूल नहीं जा पा रहे, तो इसलिए ऑनलाइन पर ही हम निर्भर हैं। तो इस समय हमारा कंप्यूटर का, मोबाइल का काम बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो इसलिए कम से कम अपनी आंखों को आराम दें और तीन से चार बार अपनी आंखों को साफ पानी से धोएं।
फिर एक और ज़रूरी उपाय है कि पढ़ते समय किताब को सामान्य दूरी पर रखना चाहिए। किताब को अधिक पास या अधिक दूर रखने पर भी आँखों को नुकसान पहुँच सकता है। अब आप समझें कि किन उपायों को अपनाकर हम अपनी आँखों को बचा सकते हैं। इसके साथ साथ एक और ज़रूरी बात आपको बताता हूँ कि विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग हो जाता है। इसलिए हमें अपने खाने में विटामिन ए से युक्त चीज़ें जैसे कच्ची गाजर, गोभी और हरी सब्जियों का अधिक से अधिक प्रयोग करना चाहिए। क्योंकि अब सर्दियाँ आ रही हैं तो आप रोज़ एक गाजर खाएँगे तो आपकी आँखों की रोशनी बढ़ेगी। इसके अलावा विटामिन ए और किन किन चीज़ों में मिलता है उसको जान लेते हैं। Cod liver oil, cod liver oil होता है, एक मछली होती है जिसका वो तेल होता है। हालाँकि वो कैप्सूल्स आते हैं, वो भी फ़ायदेमंद होते हैं, तो जो लोग खा सकते हैं उन्हें वो खाना चाहिए। अगर ये नहीं खा सकते तो बहुत आसान है, दूध ज़रूर पिएं, दही खाएं, पनीर खाएं, मक्खन, आम और पपीता इत्यादि में विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो हमें अपनी आँखों को बचाना है, विटामिन ए की कमी नहीं होने देनी, क्योंकि विटामिन ए से जब रतौंधी नामक रोग हो जाता है ना, तो उसमें हम देख नहीं पाते हैं। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी सब्जियाँ अगर आप देखें तो वो दिखाई गई हैं जो कि हमारी आँखों की रोशनी को बनाए रखने में सहायक होती हैं, जैसे spinach, carrot, blueberries, strawberries, walnut, walnut और एवोकाडो है, पेपर्स है, स्वीट पोटैटो है, ब्रोकली है एंड आलमंड्स है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे हम अपनी आँखों की रोशनी बनाए रख सकते हैं, आँखों को बचाए रखें, बस यही आपसे एक रिक्वेस्ट है। तो चलिए स्वयं को जांचने के लिए कुछ आसान से प्रश्न। पहला प्रश्न है कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब आँख के किस भाग पर बनता है? बहुत आसान है कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर बनता है। फिर दूसरा जो प्रश्न है देख लेते हैं। दूसरा प्रश्न है कि मानव नेत्र का सचित्र वर्णन कीजिए। तो देखिए इसमें आप केवल आंख का चित्र बना दें और उसके भाग बना दें, इसमें इतना ही सफिशिएंट है, क्योंकि अगर हम हर एक भाग के बारे में लिखेंगे तो प्रश्न का उत्तर बहुत ही बड़ा हो जाएगा। तो आपने आंख का चित्र बनाना है और उसके भागों को इस तरीके से लिखना है। चलिए तीसरे प्रश्न पर चलते हैं। फिर तीसरा प्रश्न है कि हम चलचित्र या मूवीज़ को कैसे देख पाते हैं। तो ये वाला प्रश्न हमने पिछली वर्कशीट में भी किया था। देखिए चलचित्र में एक सेकंड में 24 से भी अधिक चित्रों को एक निश्चित क्रम में परिवर्तित होते हुए दिखाया जाता है, तो इसलिए हमारी आंखों को ये भ्रम हो जाता है कि हम वीडियो देख रहे हैं, जबकि वो सिर्फ चित्र हैं जो कि गतिशील हैं, और वो जब एक मिनट में हमारे आंखों के आगे से निकलते हैं 24 से भी ज़्यादा, तो हमें ऐसा लगता है कि वो चल रहा है और या हम मूवी देख रहे हैं या वीडियो देख रहे हैं।
फिर है प्रश्न नंबर चार, विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग का नाम बताइए और इससे बचने के लिए हमें कौन कौन से भोज्य पदार्थों का अधिक मात्रा में प्रयोग करना चाहिए। देखिए, विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग हो जाता है, याद रखना रतौंधी नामक रोग हो जाता है। और इससे बचने के लिए हमें विटामिन ए से युक्त चीज़ें जैसे कच्ची गाजर, गोभी व हरी सब्जियों का अधिक से अधिक मात्रा में प्रयोग करना चाहिए। अब ये कहाँ कहाँ पर मिलती हैं? कॉड लिवर ऑयल में, दूध, दही, पनीर, मक्खन, आम और पपीता इत्यादि में विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है। और इसके बाद आखिरी प्रश्न प्रश्न नंबर पाँच, नेत्रों की देखभाल के लिए कोई चार मुख्य बातें लिखिए। देखिए, पहला है कि हमें बहुत कम रोशनी में नहीं पढ़ना चाहिए, ऐसा करने से आंखों व सर में दर्द हो सकता है। दूसरा, सूर्य, टॉर्च या लेज़र को सीधे नहीं देखना चाहिए, ऐसा करने से रेटिना को नुकसान पहुंच सकता है। फिर अगला है, अपनी आंखों की नियमित रूप से जांच करवानी चाहिए, यदि डॉक्टर सलाह दे तो चश्मे का उपयोग भी करना चाहिए। और पढ़ते समय किताब को सामान्य दूरी पर रखना चाहिए, किताब को अधिक पास या फिर अधिक दूर रखने पर आंखों को नुकसान हो सकता है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट जिसने हमें सिखाया कि आंखों की देखभाल कैसे करना है। लेकिन यदि मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और टेलीग्राम ऐप पर हमारा चैनल loveneesh sirkiclass, उसको ज्वाइन करना ना भूलें, इसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लेकिन ये भी याद रखना है कि घर से बाहर निकलते समय, खासतौर से स्कूल जाते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण अवश्य करवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।